हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 11T के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके फेस लॉक के बारे में कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में फेस लॉक को सेटअप करेंगे। ओके, नया नया फ़ोन आया तो जाहिर सी बात है ये सब सेटअप आप लोगों को करना पड़ता है। सो, इस वीडियो के माध्यम से बहुत आसान हो जाएगा फेस लॉक को सेटअप करना, ठीक है ना। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेंगे, हम यहाँ पे फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे। उसके बाद हम पासवर्ड्स एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद हमें फेस अनलॉक पे क्लिक करना है और हमें अपना पैटर्न यहाँ पे डाल लेना है। जो भी पैटर्न डालते हैं, रिकवरी के लिए पासवर्ड डालते, ध्यानपूर्वक आप लोग डालिएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट पेज ओपन होगा, यहाँ पे हमें एक एनिमेशन देखने को मिलेगा। अभी शायद आप लोग को स्क्रीन रिकॉर्डर में देखने को नहीं मिल रहा होगा, क्योंकि देखिए हम इसको हाइड नहीं कर रहे जानबूझ करके। ये सब सिक्योरिटी के फीचर्स रहते हैं, ये ऑटोमेटिक हाइड हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को एक एनिमेशन दिख रहा होगा। एनिमेशन के माध्यम से आप लोग अपने फ़ोन में फेस को ऐड करें, बहुत आसान रहता है। एंड जैसे आप लोग फेस को एनरोल करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें कि आप लोग उसको लॉक स्क्रीन में यूज़ करना चाहते, प्राइवेसी प्रोटेक्शन में यूज़ करना चाहते, यूज़ कर सकते। चाहे तो आप लोग पासवर्ड चेंज करना चाहे पासवर्ड भी चेंज कर सकते। एंड चाहे तो आप लोग को फेस को डिलीट करना है, फेस डिलीट करके दूसरा फेस भी लगा सकते हैं। सो बहुत आसान सेटअप है। अगर कुछ डाउट रहता है तो आप लोग हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.